प्रिजिकल तो सल इमोशनल एंड वेल वेल वी चार बाते यहां इंक्लिवड हैं फिजकली शोशली बाइचर एनि बिहवियर एंड इमोशनल जब हम इस तरह से ठीप होते हैं इनेश्पेक्ट आफ प्रोडक्टिवर तब आपकी इनेश्पेक्ट आप रिप्रोडक्शन तम स एप्री एक कोईस्ट्न आपको पूछे गया है तो यहां तो बहुत इंपार्टेंट बाते हैं आपको इस टापिक में पढ़नी है वह मेहां साब बर्थ चांट्रोड कट्राश्प्ट्ट्रेप्शन और यहां आपको जानना है आटिफीसियल इन्सेमिडेशन के बारे में यह बहुत इंपार्टेट बाते हैं जिनको आप भ्यान से सुनें और अगर आपको बहुत जरूरी हो तो कोई चैट आप फैकल्टी चैट पर जाकर करेंगे बहुत जरूरी नहों तो आप फड़ा साथ कामकी पूरा करना है आपका टेस्ट भी है तो मैं चाहूँगा भ्यान स इसके बाद अब हाई है मेथट साभ भर्व कंट्रोल यानि इसमें सबसे पहले है नेचुनल मेथद साभ भर्व कंट्रोल में फस्त वनी नेचुनल मेथट थां से आप तुनेंगे कोई भी एक्टिविटी ने करें प्लीज आप अच्छे वच्छे हो इस बेरी इंपार्ट नेचुनल मेथड में सबसे पहला है रिदम मेथड राइम मेथड और हर मेथड का नाम आपको जानना जरूरी है नेचुनल मेथड मेथड में नेचुनल मेथड मेथड में तीन मेथड है नेचुनल मेथड मेथड में तीन मेथड है पहला है राइम मेथड या प्रियाडिक यही डू कोई सब्सक्राइब का विजन क्या है उसका एम क्या है कि वो क्या करके बर्थ को चेकर रही है। इस तू प्रियारिक एपिनेंस हमने आपको साइकल बढ़ा दिया है। मैंने आपको बताया था कि जो नार्मल मेंस्ट्रॉल साइकल होती है त्था शवंतीस दिन की होती है। इसमें जो ओवलेटरी फेज होता है। वो लेटरी फेज होती है अब ने आपको यह दी बताया किसी के मेंस्ट्रॉल साइकल 55 दिन की है तो लुटियर फेज कभी चैंज नहीं होती है तो लुटियर फेज 14 दिन की होती है तो 35 मैसे अगर आप 14 तटा रहे हैं तो 21 देज वरा है एक्सेप्शन हर जगे होते हैं बट एंसी आइडी ने इंसी आइडी गभी दिए एक्सेप्शन के बारे बात नहीं करती है तो अबना आपको यह दा में जो पुल होते हैं वो मेंस्ट्रॉल साइकिल के दसमें से सत्रहवे दिन तर राम देट 10 तू 17 आपको इस याइडी के डाटा से अलग नहीं हटना है तो राम मेथड या पिरियाडी कर्टिनेंस में कपूल अवाइड कोईटस तू 17 आप मेंस्ट्रॉल साइड दसमें से सत्रहवे दिन तर कोईटस याणी कपूलेशन को अवाइड करते हैं मेटिंग को अगर मेटिंग होगी तो फटलाइजेशन की चांसेश वोंगेगी इसक पहला दूसरा देंगे बिड्राल मेथड मेथड में क्या तर्दे हैं जो गपकूलेशन के पहले इसको बेड्रावर कर दिया जाता है इह रही थुद्राहर मेफद्ञ के दोनों ही ने डिल ओना डिलाक। तो उपर की दो मेथट का क्या विजन हुआ दे प्रिवेंट अट्लाइजेस्टन नेचुरली समझ गए हो गया तीसरा देखिए लेक्टेशनल एंगरिया कि लेक्टेशनल एंगरिया जैसा कि कहा जाता आपने देखा होगा की कि डाक्टर भी अट्र WTF ब्रस्टीय करता है कि इतने जादी से हो माह अपने बच्चे को ब्रस्स्पीडिंग कराएगी गोस्तितिन कि अधार देखिटन मजज़गे करका इंगरियमी जिमनमें सब्स्ता देखिवेंग होगे हार्मोन प्रिवेंट अबलेशन विजन क्या है इस मेथड नहीं जाना है ध्यान अखिएगा तो इस मेथड में लैक्टेशनल अम्मोरिया में मां एग लांग है मां इतना ज्यादा से ज्यादा आपने बच्चे को गूत पिलाएगी ब्रेस्पीडिंग कराएगी में स्टुवेशन के चांसें अलमोस्निल होगे एक बात त Moder लोंगे जुद ऑन एपने पिछे आपको बद पर नों अगडंत कितना से ज्यादा ज्यादा तर उस्ट थो अगर वढ़ा हुआ हुआ है मादर की इस तो उससे ओबुलेशन चेप होगा, तो लेक्टेसनल एमनोरिया का विजन क्या है, तो चेप ओबुलेशन ध्यान कि एगा, उपर की दो में शट है, जे प्रीवेंट फटलाइजेशन ने चुरली, यहां ओबुलेशन ही नहीं हो रहा है, तो आजे फटलाइजेशन की कोई बा मैक्सिमम से तक रिपोर्टेट है, आलांकि आप डाक्टर आगे बनोगे, तो आप देखोगे, मैंने ऐसे अमान मरीजों को देखा है, आप देखेंगे कि कोई महिला आया कि तो बहेगी कि मुझे तो बच्चा पैदा हुए दो साल हो गया डाटर साय और अभी तक देखेंगे, बट यह आपकी डाक्टर बनने वाली लाइफ, जहां आप डाक्टर बनने जा रहे है, तो यहां जो कितादी भासा है, जो NCIT भासा है, तो यह है कि लैक्टेशनल एल्गोरिया, मैक्सिमम सिक्स मन्थ तक रिपोर्टेट है, एक जो एब्रेज लिया गया है, ज वह है बैरियर मेठट, जैसे आपने शड़क पर बैरियर लगा दिया है, तो आगे नहीं जा सकते हैं, बैरियर मेठट वही काम करती हैं, यह भी फटलाइजेशन को नहीं होने देती है, लेकिन यहां नेचुरल बास नहीं है, यहां पर आपने कुछ अप्लिकेशन लगाए लेकिन फटलाइजेशन यह भी रोके लिए, तो बैरियर मेठट में जो बहुत इंपर्टेंट है, इसमें फर्स्ट आपको करना है कंडोम, बैरियर मेठट में फर्स्ट वन इस कंडोम, इसमें कई सवाल कुछे गया है, तीन चार क्वेश्चन हैं, जिनको आपको ध्यान मे पहले यह थी नवर के बनते थे, मतार आप जो कंडोम बनते हैं, वो लेकिक सीथ के बनते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन यह है, मैड़पाफ लेकिक सीथ, सेकंड क्वेश्चन, यह सफारे सवाल नीट के हैं, ध्यान लखेंगे, यह मेल और खिमेल दोनों के लिए अबलेबिल कंडोम साथ एंबलेबिल और गोर्त मेल और लेकिमेल, फर्स्ट क्वेश्चन है, यह दिस्पोजबल होते हैं, यह रियूजबल नहीं है, यह दिस्पोजबल है, एक बार यूज करने के बाद इनको डिस्पोजबल किया जाता है, और चौथा क्वेश्चन यहां पर है, कि यहां पर कभी कभी कोस्टन में अर्म जाता है कि अचले हıktा भी सुने इसमें मेल उर्म समं कर बस stronger तो यहां पर फुल एट लिस्ट फाइब कुश्चन है एक तो इट इस मेड़ पाफ लेटेक्स इल अफने रवर के बनते थे लेकिन नए सवालों में रवर नहीं पूछा जाएगा तूसरा अब लेविल फार बोध मेल एंटीमेल और तीसरा ये डिस्वोद्बूल होते हैं च भी रहा है तो इस प्रम का ओम से मीटिंग ही नहीं हो पाएगा लेकिन गंडों का इस्तेमाल तो तसे सेट्सपूली टांस्मिटेंब हैं कैसे आपको पता है बैक्टिरियल ही होती है प्रिस भाशल को стороны रिंटिस कि अपन को एक बांद सेट्समिटिटेंड बीयोती है यह आप पाइप वेस्टन पांचों हमने आपको बता दिये और इसके बाद सेकंड नहां पर है डायाफ्राम सर्वाइकल पर वाड्स वाड्स है यह सब कीज़े हैं किसी बैरियर मेथड ने फर्स्ट आपने कंडों पढ़ा सेकंड में डायाफ्राम सर्वाइकल काइब वाड्स यह आते हैं यहां पर कौन-कौन से क्वेश्टन आपके सामने जरा ध्यान दें जादा कर मैंने देखा वगत मैं पढ़ाता हूं तो आपको इतने इंसे बेस्टन होते हूं उन सब के मैं आपको फोकस करना चाहता हूं यह त्रेस पोर्स है कुछ चीज़े तोड़ा तेजी से होती है क्योंकि हमें सब मिंटेंट करना है बटा यह तिन नवर के बने होते हैं सब्सक्राइब के बने होते हैं सब्सक्राइब के लिए अब लेविल फार फिमेल और यह री यूजेबिल होते हैं कि सारे सवाल या केंट किसरा है री यूजेबिल होते हैं और चोथा यह सर्विक्स को कबर करते हैं लगाये जाते हैं बजाएन अगे कुछ पूछे हों गये हों करी 9-10 विस्टन याई पीम्ट और नीट मिला करके माथ समय इसके बाद कीसरी में एफ जा रहा है यह बहुत इंपर्टन में तर रहे बहुत इंपर्टन में एफ एफ एरड में जाकर आएँ कि हम बांट करेंगे कि इसरी में स्थे बाग परेंगे इंड उत्रायव अभी लुट टीवाइश इंट्राइन डिवाइसेज उनको साथ में करते हैं आई यूडी इस वेरी वेरीएंपॉर्टन इंट्राइन डिवाइसेज आई इूडी पर्स्पॉयंट ये इंडिया में क्या पूरे वर्ड में देकि फिराल आप अपने कंट्री की बाज करेंगे प्रिवल्र के लिए सबसे पापुलर कांट्रा स्वेटिव मेथड यह की मेल के लिए या मेल का कोई अस्थाम नहीं जानें ना इन्ट्रा यूट्राइड डियोएस इंट्राइड और पापुलर मेतट व्यू दूशरी बार किया है यह डाक्टर या एक्सपर्ट नर्स इनको कोई खुद नहीं लगा सकता है। और तीसरी बात यांपर दो पॉइंट यह हो गए आपके फर्ट पॉइंट आपको यह पढ़ना है कि आई डीज आपको कौन कौन सी आई डीज हैं आई डीज बेसिकली आपकी किताब में तीन लिखी हैं पहला है नान वेडिकेटेड आई डीज इनके उदाहर पूछे जाते हैं इसका एग्जाम्पल है लिपीज लू अब इसका इस्तेमाल बहुत कम होता है। पहले लोग लगवाया करते थे बट आप इनको जाते हैं लिपीज लूप हैं लिपीज लूप का इस्तेमाल बहुत कम होता है। पहले लोग लगवाया करते थे बट आप इनको जाने के विच आप दर फाविविंग नान मेडिकेटेड आउडी तो लिपीज लूप उसके पाद दूसरा है तापर रिलीजिंग आउडी आपर रिलीजिंग आउडी इसके जांबू में आते हैं तापर टी तापर सेवेन कि मल्टी लोड कि 375 एक्सेटरा कि आप ध्यान में रखें कि आजकल बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाली मेथड का मल्टी लोड 375 बहुत ज्यादा जो गर्वर्मेंट हास्पिटल की सप्लाई है दो से ले करके पांच साल तक के लिए अवलेबिल होता है और यह आयोडी आप अला चाहते है यह दो बच्चोन गयब करना चाहते है एक बच्चा चाहता है उनके लिए बहुत ज्यादा आईडियल में पश्यादा है तो कै तो पर न शक्रांटी का मैंने बैंटी लोड्ट रई-थि-गंटी आता है आपके किताब मेंने लिखा हुआ है आप डाक् कापर टी कापर सेवेन मल्टी लोड 375 आपको जो मैं बोल नहां उसको ध्यान से सुने वीडियो को दुबारा देखे आपको इंसी आइटी पढ़ने जोरत नहीं और तीसरी जो हैं जो थर्ड मेथड है वो कि हार्मोन डिलीजिंग आउडी कि हार्मोन हार्मोन डिलीजिंग आउडी का दो नहीं स्थे इसर्ट है तो जद्शेसर्ट कि अलंगे डी को सारे क्वेश्चंपूछे गया है सट्राइड ऊट्रा सब्सक्राइब करना चाहते हैं या लिम्टेड बच्ची जिन को चाहिए ये तीन तरह की होती है नान-प्रेडिकेटेड उदाहरल आपने देखा आपने एग्जाम को देखा हर्मोन डिलीजिग आटी ये आपने उदाहर देखा उसके पाद यहां पर नोट करके कुछ बाते लिखने ये सारी बाते आप से व्याम में पुछी रहे हैं तीन बाद हम आपको बताएंगे पहली काट जैसी आटी ने लिखिए आईवडीज प्रमोर्ट पेगो साइटोसिस आप स्पर्म विधिन दायूंगर्स ये सारी आईवडीज के लिए लिख र सहते से लिख रहे हैं यह इस सपर्म मोगेलिटी इन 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 पेलिण कसी यां अर्यंघ में मेक्स यूटरस अन्सुटेबिल फार इंप्लांटेशन एंड सर्विट्स होस्टाइल फार इस्पॉर्ण यह आईडीज का अलग-अलग बिजन है तीनो बातें आपको विर्कुल लर्न होनी चाहिए कि आईडीज प्रमोट थेगो साइटोसिस आफ इस्पॉर्ण विदिन दा इउट्रस कापर आयन सप्रेश इस्पर मोटल्टी एंफटलाइजिंग पैपरसिटी आर्मोन बिलीजिन आईडीज यह में यूट्रस अंसुटेबिल फार इंप्लांटेशन एंड सर्विक्स फोस्टाइल फार इस्पॉर्ण यह आईडीज का विजन है और अगर आपको आइडेंटि के लिए जाता है इसमें यह तुर्ण आपके सामने आ रहा है आप जान लखके यह इंट्राइंट्राइंड डिवैसे का डियाग्राम है आइडेंटिक्पिकेशन के लिए पूछा जाता है इसमें फ्रेड लगा होता है नीचे जब तक कि दो से पांस साल के लिए यह सारी डिवाइस हैं हमने बताया कि जो मजडी लोड 380 है वो दस साल के लिए भी आता है बटो आपके सवालों में साइब ना पुछा जाए तो जब कर इच्छा लगाया है और जब इच्छा नहीं है तो इसी फ्रट से अब यह निकालते समय इसक सब्सक्राइब बहुत ज्यादा इतना स्पीट नहीं बोलता हूं कि आपको समझ में नहीं बहुत तिन तिन बार में आपको थी में में आपको बता दी तेन में आपको बता दी है उसके बाद बैरिये वली दो तरह की मेथ आपने पड़ी अर्द इसके बाद अब 4 your है औरल कांट्रासेप्टिफ जो कांट्रासेप्टिफ पिल्स आती है जो गर्व उन्हें लुदर गोली आती है उनके वार्द्यार आप सुधर इंपर्टेंट तो चौधी आप परिये कि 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 क्या हो गया है कि फोर्थ आप पढ़ें वल्ट सेथिफ से आप गघ्रासेप्टिफ में दो वाते ध्यान दखिए घ्रासेटिफ पिल्स आती है चाई है मॉर्ट फ़िछेफिफट्पिल्स का मतलब टैबलेट यहां पहली बात आपको एधाना है कि जो ओरल का अट्रसेप्टिव आती हैं वो दो तरह की होती है यह एक इस्किरोडल और दूसरा नाम इस्किरोडल यह पहला पहला फ्रस्कॉइंट देए जो कांटर सेप्टिव पिल्स होती है तू टाइप यह फ्रस्किरोडल के उसार लोमनेख नयाहिंट यहांले आँ मutती है इस्किरोडल के उदाहर में आपको बतार आम जर्nakस श हुसा इस्सिंटी में चर्फिंशन होती है यह फ्रोजेस्टोजन तक किश्ट्न प्रोलिसें warranty's पढ़ें हां यह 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 आपर उस्तो लेलोन होते हैं यह हो जिस्टो ज़ेलeto debris combination हो मि यह ही इद्यार वाइनेंश्टरियो मैं हो सब तो जस्टोजन एलोड या एक प्रोज़जन एलांग भी इस्टोजनी फुमिने होती है इन्मे एक स्क्रिप होती है और इस्स्क्रिप में ऐसे 21 टेबलेट होती है एक ढूंटीवन पिल्स इनका अगर बेते हैं जो बेस्ट आपसे पूचा जाता है तो एक आमपल में हैं माला दी और माला एंड इनके बेस्ट एग्याम्पल जो आप से पुस्चन में पूछे जाते हैं यह जो इस्टरोइडर कांट्रासेटिट पिल है यह क्या है यहार आइदर प्रोजेस्टोजन और इंग कंबिनेशन आप इस्टोजन और आप यह कर सूखने है में में आपने जिन से पांच वेश खत आपने शुकन सब्सक्रासेट आप में पड़ा और किसी किताब में सब्सक्रासेट इस इद रिखर रहा किताब कर दो habían आप ने से कोई समय अमाम गड़कियां बैटी होंगी लेडी डाक्टर बनेगी तो आप यही एड़्वाइज वरूगे कि जिस दिन बताया और इनका यहां विजन क्या है यह कैसे कांट्राइशन को चेक कर रही है यह और दूसरी है नान इस्ट्राइशन का जो बेस्ट एक्जाम्पल आपके लिए हैं आपकी पिताब में दिया गया है वो है सहरी जो आपके किताब में इसके और भी ब्रेंड आते हैं उसमें आपको नहीं जाना है और आपके पूछा भी नहीं जाएगा तो इस एली है कि नान इस्ट्राइडल और पांट्रासेप्टिव पिल है इस प्रपेरेड बाइस इडिया राई लखनो इस पर कई क्वेस्टिन है इस नान इस्ट्राइडड ओरर ंन्ट्रासेप्टिव कि नान इस आपको जानदेने कशाहिए संट्रल इसिंटी इ्ट नहीं है मंको सार। नारे लियाड्री लगनाव में। ल्टेवज नारे लुट काता है prop API तरप ये जानी कि शबस गरम नारी के विविधा तुम बहुत है जाती है तो इसकी तरह वहां से भी पिल है नान इस्टराइडल है सीडियारा इन अग्में प्रेपेर किया हफ्ते में एक बार ली जाती है और इसके साइड इफेक्ट बहुत कम है इसलिए इस दावा ने पूरी दुनिया में धूम मचा रखी है तो इसके बारे में चार पांच बाव और इसके बारे में अगर आप 2019 का पेपर देखें डिट का तो इसी के बारे में पुछा गया था क्वेश्चन 2019 का यह इंप्लांटेशन को चेक करती है यह इंप्लांटेशन को चेक करती यह पूशा गया है 2019 का क्वेश्चन है इंप्लांटेशन चेक हो रहा है यह इंप्लांटेशन चेक करने के साथ आख और भी क्या करती है जो एंडोबिट्रियम है उस लाइनिंग को भी डिस्टर्ब कर देती हैं यह पैसे उसमें बच्चे बहुत ज्यादा अंफ्यूज होए दे तक यह आख देना होगा कि अगर इस्तुराइड है उसका क्या विजन है अगर नान इस्तुराइड है वो इसका क्या विजन है नान अरजआ कि आप कुरी बास सुन लेजए हम आप प्र शारे स्वालों का जना जबाउब दे चुके हैं आपने लिख को दिया पहले ही पिटा मट को सुन ने की आदर डालो सुनने के बाद फिर आप प्रम although वोनette SAM यह मिल्मान अपने하기 डलां कि Cr Cracков कर देंदेशं टेखेंगे लिए अर्ट बाइट ने पुछा तो यह हो गया और अरल गांटर सेप्सेट यह सुरुवाथी चार मेंथर बहुत इंपार्टन है जिसमें जो सेकंड फर्ट फोर्स वादी चार मेंथर बहुत इंपार्टन है इन ही वेसे ज्यादा तर आप देखेंगे 75% कुश् तर्वू पांचवा चींगा इन्जेक्टेविल कांटर सेक्टिव तो आगर आको ऑ्रल कांटर सेक्टिव समय पीजेक्टेविल कांटर सेब्स में कुछ नहीं है कि यही को जिस्तुघंड और इस्टुरुजन का कमिनेशन होती है They are in combination with progestogen and estrogen, in the form of injection, in the form of injection, injection के form में होते हैं. इसका जो एक्जाम्तों है, injection है, वो आपके NCIT में नहीं दिया है, DMPA, DEMPA, DEMPA, Depart Medroxy Progesterone Acetate, इसका full form है, Depart Medroxy Progesterone Acetate, DEMPA है, DEMPA क्लीनिक भी गवर्मेंट की तरफ से चलती है, तो oral contraceptive में जो आपने इस्ट्राइडल oral contraceptive पढ़ा है और जो injectable पढ़ना है, इसमें फर्क नहीं, बस यह tablet के फार में है, और यह injection के फार में है, combination होई, तो vision भी होगा, यह population को चेक करेंगी, और यह लहाई, पर आर में यहाँ, जहाँ आप इंजक्शन लगवाते हो, detroid muscle, वहाँ पर यह लेफ्ट अपर आर में, यह भी question है, जयाने लेफ्ट आपर आर, राइट नहीं, लेफ्ट नहीं लेफ्ट, ठीक, तो लगाने कोई लगा दे तो यहाँ पर यह अपर आर में लगाई जाती है, यह इसका जब आ वह यह लो, लैट ओके ऑला सल वाले श्ती जाप यह इस यह अजेक्शन बाया है, इस प्रानियाँ आर यहरं आपके खोंके थी। जाने नहीं होगा साल बरतक वाली डोज लग गई तो साल बरतक पॉभूलेशन नहीं होगा तो यह है इंजेक्टेबिल इसके बाद एक छड़ी मेठिड है इंप्लांट कि इंप्लांट या नार-क्लाइट और देखेंगे तो इसका भी डाइग्राम इनसी आइटी में दिया हुआ है कि यह भी हार्मोनल कैप्सूल होते हैं और हार्मोनल कैप्सूल होते हैं और सर्जिकली इंप्वांट इसकी में के नीचे अलता से अकट करके इसको सरदर्ण लगाता है इसको इंप्लांट कर देता रख देता है और धीरे दीरे होते हैं और यह भी उगुलेशन को चेक करते हैं इनका भी डाइग्राम मना हुआ है किताब में उसको आप जरूर जा कर कि देखें इंप्लांट और नार प्लांट का कि लास्ट मेथड है सर्जिकल मेथड और सर्जिकल मेथड में दो में मेथड हैं एक टूबेक टामी इसको आप स्टाइल पिंग टामी भी कहते हैं और दूसरा है वैसे टामी कि सर्जिकल मेथड में बेटा यह दो मेथड हैं टूबेक टामी और वैसेट कामी अपसुद्ध हिंदी पे टूबेक टामी इसी को टूबल लाइजेशन दिखा जाता है कि टूबल लाइजेशन कटिंग एक लाइजेशन होता थो कहीं पर भी टूब्ट को पाक्ट जे ले और रांट बांदेगे पेटिक अपक्ट एसेट टूबल लाइजेशन लाइट मतलब गांठ बांगना सब्सक्राइब क्या करते हैं इसें करते हैं लोग्य को चाट करके उसको बाब देते हैं और आज कर लेप्रोसकोपिक क्यांत नश्वांदी होती एसी कुंसानी काते है सुध हिंद में छट से होता है क्राइब दस मिनट का काम होता है इस से जयादा काम नहीं होता है लेप सो फिक जो सर्जन होता है तो वेजयना के फ्रूपन नहीं कर पा राया प्रचाण में देखा होगा ना कोई ना कोई ताका ना कोई चीरा इस तरह से काम किया जाता है सब्सक्राइब कर दिया और दो गंटे टार गंटे के बाद उपने घर लोग रहा है अब इस तरह का ये इतनी पॉस्ट प्रिक्रिया है ऐसे ही दूसरा है वैसे कामी वैसे कामी सुध हिंदी में इसको आप पुरुष नस्बंदी कहेंगे सब्सक्राइब कर रहा है कि पर्मानेंटली ब्लाक कर रहा है कि यूगे टामी ओम के पैसिज को पर्मानेंटली ब्लाक कर रहा है होनी की बात ही नहीं और अगर आगर अपने वैसेक्टामी किया है राज़िगने बात है यह सारी इतने आपको बताया रिप्रोड़ुक्ट अन्य मैंने आपको बताया आज के लेक्षर में अभी थक हमने आपको बताये क्या है concludedulle फारे बच्छे अप्सक्राइब अतले होंके रिप्रोड़क् Leon को संझ के लिए राफ़श की डपीनिशन नहीं जैसे आप पढ़ते हैं कि health क्या है, it is state of complete physical, mental and social well-being. तो reproductive health में mental वाली बात नहीं, it is state of complete physical, social, behavioral and emotional well-being in the aspect of reproduction. ध्यान रखेंगे, this is definition आप में CIT और उसी definition को आपको value देना है. अभी तक reproductive health class के उपर कमी definition के उपर question नहीं पुछा गया है. जब भी पूछा जाएगा तो आपको कुशीवत नहीं हो, आप health से compare कर लेंगे. तो health के जो health में जो तीन सब्द है, physical, mental and social well-being, उसका physical and social, वो वाला point यहां में लिया गया, plus इसमें दो point और डाले गया, behavioral and emotion. यह चारो point आपको जहां में लिए. उसके बाद हमने यहां पर बहुत important बात है, birth control की method आपको बता दी. अब यहां पर दो लाइने हैं किताब की जो अभी आप में से किसी ने question पूशा है, किनके side effect क्या है? तो दो लाइने NCRT ने बोली है कि remember that contraceptives are not of regular use to maintain the reproductive health. Remember that contraceptives are not of regular use to maintain the reproductive health. यह किताब आपकी लिख रही है, कि आप याद रखें कि reproductive health को maintain करने के लिए contraceptives का regular इस्तेमाम नहीं करना है. जरुरत के हिसाब यही बात आपकी किताब लिख रही है, कि remember that contraceptives are not of regular use to maintain reproductive health. दूसरी बाते भी लिख रहे हैं, सारे contraceptives का इनोंने मिला करके एक लिख दिया है कि जो contraceptives के जो possible side effect है वो क्या है? यह भी आपका एक question. कांडरा सेफिक के possible side effect क्या हो सकते है, जैसे nausea, कुछ female complaint करेंगी कि हमें nausea हो रहा, nausea मतलब एक ऐसी state जिसमें vomiting हो सकती है, nausea एक ऐसी state जिसमें vomiting हो सकती है, ऐसा लगता है कि अभी उल्टी हो जाएगी, अभी उल्टी हो जाएगी, इसको कहते nausea उल्टी होती नहीं है, और क regular menstrual bleeding होती है, यानि menstrual cycle disturb हो जाती है, और कुछ cases में breast cancer भी reported, तो यह आपका सवाल है, जिसको आपको इस जर्की फोकस करना है, हमें आपको कई बार कहा है कि आपको रहा स्कोर्स कर रहे हैं, मैं तो यह मान के चलूँगा, आप बहुत अच्छे बच्चे हो, सारे बच्चे ब नौजिया, वंटिंग, इर्रेगुलर, menstrual cycle, abdominal pain और कुछ केस में breast cancer, यह कांटा सेप्टिप के पास्टूर साइड है, अब इतना पढ़ने के बाद, एक और आपके किताल में है, डायटील MTP, इतना पढ़ने के बाद, एक बाद और आप जाने MTP, और MTP का मतलब है, medical termination of pregnancy, M MTP आपने पढ़ा होगा, पहला सवाल तो यही है, बहुत सीधा साथ, बहुत सिंपल सा question, कि what is MTP, MTP का मतलब medical termination of pregnancy, इसी को आप एवार्शन कहते है, induced abortion, MTP, medical termination of pregnancy, also called induced abortion, ज्यान रखें, मान भी आर किसी ने कांटरा सेप्टिब मेथर्ड नहीं अपनाई है, और यही ज्या कि कोई ही contraceptive method 100% secure नहीं है, तो अपनाने के बाद भी अगर इस तरह की बाप हो गई है, कि pregnancy हो गई है, और बच्चा नहीं चाहिए, तो गवर्मेंट आफ इंडिया ने MTP यानि वेडिकल termination of pregnancy, इसको induced abortion कहते हैं, उसको सिंस 1971 से इसको legalized लिए है, गवर्मेंट आफ इंडिय सिंस 1971 से legal process दिया है, और तमाम इसमें foundation है, कुछ बहुत strict rule है, इसको रोगने के लिए तमाम इसमें strict कड़े कानून है, कड़े प्राविदान है, इसमें, ऐसे नहीं है, कुछ खास rules regulation है, जिनके तहते हैं, और आपको यह धेना है कि जो MTP है, जो induced abortion है, वो कब तक safe है, पाध्यान का कियागा, फर्स्ट्राइमेस्टर में safe, it is relatively safe in first trimester, this is our question, कि पाहले तीन महीनों में और उसमें भी पाहले दो महीने, जो आठ हप्ते हैं, वो बेहत ज्यादा safe है, इसा नहीं लिख रही है, आपकी किताब लिख रही है, इनको भी legalize गिया जाए, लेकिन ऐसा हमने paper में सुना है, पड़ा है, कहीं किताब में नहीं पड़ा है, इसलिए आप उस बात पर ध्याम नहीं लेखेंगे, आपको सिर्फ इतना ध्याम देना है, MTP क्या है, medical termination of pregnancy, या इसी को induced abortion कहते हैं, पहले ट्राइबेस्टर में यह सेफ है, सेकेंड और फ़र ट्राइबेस्टर जो एवाशन होते हैं, यहार मच मोर रिस्कर, certain conditions में वो किये जाते हैं, ऐसा नहीं है, नहीं तो बहुत रिस्की होता है, वो डाक्टर ही डिसाइड करेगा, और 1971 से इंडिया में legalized है, और इसके कुछ rule है, जो illegal cases है, उन पे ज़्यादा सब्सक्राइब करें इस होजल से इस्ट्रिक्ट इसके रूम है तो यह होगे मने आपको बता जिया कि तना करने के बाद कि अगर किसकी को बच्चा नहीं चाहिए तो यह चीजे इसके बाद अब यहां पर क्या पढ़ना है तो मेठट सा बर्थ कंट्रोल और यह सारी चीजे हम अब यहां पर आपको बहुत इंपर्टेंट प्वेश्चन आते वेठा वो पढ़ना है टेस्ट्यूब बेवी किसी टापिक में आप टेस्ट्यूब बेवी पढ़ते हैं किसी को कहते हैं आईवीयफ टेक्नीक कि अभी अभी तो आप पढ़न रहे थे कि जनसंख्या को नियंत्रोंत ऐसे किया जाए अब आप पढ़ने हो कि ऐसे पारेंट जिनके बच्चे ही नहीं हो रहें बहुत सारी दवाईया करा ली बहुत सारी बातें हो गही और अब बच्चे लिए पहला क्वेश्चन रीट इसेंट सलूशन आप इन फर्टिलिटी इन फर्टिलिटी का रीशेंट सलूशन है और है आपने दो इस्टेटी पढ़ी होगी इन विट्रों इन विट्रों का मतलब आउटसाइड बाडी इन विट्रों का मतलब आउटसाइड बाडी इन विट्रों पहला पुश्चेन रिटी रिशेंट सलूशन आप इन फंटिलिटी दूसरा पुश्चेन अगर हम बात करें जैसे एम सोगेरह तक के जो संस्थान है आपका जो एम से 60-70% तक इसको एफेक्टिव मांते हैं कि 60-70% गारंटी लेते हैं किसका जो सक्सेस रेट है वो 60-70% है इस पढ़ते रहाते हैं आपको बता रहे हैं लेकिन सवाल के तौर पर आपको क्या जानना है पहला तो यह है कि रिशेंट सलूशन आपनी फटिलिटी दूसरा ही है इन विट्रो फटलाइजेशन यानि फटलाइजेशन आउटसाइड द बाडी इनसाइड लेबोरेटरी कल्च टीश पूरा इस्टेब्र जाती रहास्पिटल जैंदर आपका पूरा इस्टेब्र जैसे बहुत ज्यादा हम तरह सकते हैं बहुत जादा इसका लाइप होता बहुत चीजे इसमें साउधनियां होती है विए सौन पर देशें पद्रोल्स तुराइजेशन बाटें इसरी बात आप क्या जाने ही यहाँ पर क्या करते हैं सेम मदर से जिस मा के बच्चे नहीं हो रहे हैं अगर उसकी बाकी और भी चीज़े ठीट है कि माले फिलोपेंट यूब लाके तमाम कंडीशन होती है उस बात में आपके इमाज में क्वेश्चन नहीं आना चाहिए डाक्टर बने लिए तो बहुत सारी इसकी कंडीशन होती है वह कंडीशन आपको नहीं देना है एक मैच्चोर एक को यानि सेकेंडरी हो साइट तो लेता है सेल मदर से ले सकता है आजकल स्रोगेशी वाली बात है सच्व करवाते हैं तो इसमें आसकर इपान स्पर्व आते हैं तो या सपर्व होते हैं कंडीशन बहुत सारी खर्वत सब्सक्राइब और यहां से आपको बात ध्यान देनी है कि शनी यहां से ध्यान देनी है ठीक से सुनो बैटा कि अब करते क्या है जब हट्लाइजेशन के बाद क्लीवेश सुरू होता है आपको पता है म्रियानी डवलम्मेंट इस दीजे जो होता है यह जो जाइगोट बना है यह जो एंब्रियो है बना है इसको फेलोपीयन ट्यूब में ले जाकर के डाल दिया जाता है से मदर के आस्व ढ़किया इसको यह जाए अप तू एर्थ-सल-श्टेज इसको इन्ट पर इसको ख्मागादेज बहुतित फहलोपियो में लिघants लिए जाता है और इसको पहते हैं जलोपियोत इक विगोपिंट फिलोपियोट इंट रोपियिकल प्रॉंसर को यहॉट थी आ tablespoons इंट ऐसी को क совет है दिगर लोबियेड टांसफुर के बाद क्र्ट्रीसाइड कर रहा है ऐसे लुए स्टेज के बाद हमें डालना है तो वहां जाता है कि इसी को कहते हैं जाइण डिलोग्पियाय ट्रांसफर भब कि प३श्चिन लटके अगए आपटू यह रिश्चे लोपीयं ट्यूब में जायगोट इंट्राफिलोपियन ट्रांसपर्ट के बाद सिधा यूटरस में डालेंगे एम्ब्रियों को उसको कहते हैं जायगोट इंट्राइट टंस आ इस तरह से बच्चा पेदा होता है से जो बच्चा प्यादा होता है इसको करते हैं टेस्टु बेवी पाहला टेस्टु बेवी ब्रिटेन में पैदा हुआ था बहुत 40 साल पहले अभी कोश्चन नहीं पूछा जाएगा और इंडिया में जो पाहला टेस्टु बेवी आया है वो कोलकाटा और मुंबई में आया ह है कि जैक यह तो हमें नहीं आदा रहा है पट एटी आइंटी एटी और नाइंटी के दीच में आया है तो पहला बेटेन में पैदा हुआ था लंका साहर अधम जन्रल हास्पिटल में बस टेस्टु बेवी बाद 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 इंगलेंड टेस्टु बेवी पे लुइस ब्र आ इसके बाद एक और है बहुत इंप्टेंट्ट कैंस्था ईसको इसको मिला के लिए, यहां आपको गिप्ट मिला है अगर किसी मां को नहीं बन रहा है तो सरोगेट मदर से ओम को लिया जाता है और मां के खिलोपियन अपको बहुत ज्यादा यहां नहीं सोचना है बहुत सारी काते होती है ने यहां पर ओम को फेलोपियन ट्यूब में डाल दिया जाता है और ध्यान दीजिए फिर फ्रटलाइट्याइस सर्फ नेचुरल होने दिया जाता है यहां टेस्टूब का कोई काम नहीं, यहां पर सिर्फ लेप्रोइस्कोपिक सर्द यही करेगा, इसको फिलोपिन टूब में डाल देगा, और फिर नेचुरल, अट्लाइजेशन की सारी प्रासस नेचुरल होगी, तो कभी एक क्वेस्टन जग एम शलब हुआ करता था, तो ए यहां पर फटलाइजेशन आप जर्ब किया जा रहा है, लेकिन गिफ्ट है यहां पर फटलाइजेशन आप जर्ब नहीं किया जा रहा है, यहां पर फटलाइजेशन आप जर्ब नहीं कर सकते हैं, यहां पर फटलाइजेशन आप जर्ब किया रहा है लेकिन यहां पर फटल और इसके बाद एक और आपको पढ़ना है इंट्रा साइटो प्लाज्मिक स्पर्व इंजक्शन यहां पर क्या करते हैं यहां पर लेबुरेटरी कल्चर्डिस में यह यहां पर लेबुरेटरी कल्चर्डिस में इस पर्म को सीधे ओम में इंजक्ट किया जाता है अदर इस पर्म को सीधा ओम के अंदर इंजक्ट कर दिया जाता है इसी को करके हैं इंट्रा साइटो पाल्मिक स्पर्म इंजक्शन लेकिन यह काम लेबुरेटरी कल्चर्डिस में ह और इसके बार लास्ट में यहां पर है AI, artificial insemination. Insemination का मतलब मैंने आपको बताया था, it is deposition of semen into vagina, it is forceful expression of semen into vagina, इसको insemination करते हैं. यहां दो तरह का होता है में डाला गया तो इसको कहेंगे इंट्रा-उट्राइन इंसेमिनेशन ओके तो I think मैंने रिप्रोडेक्टिव हेल्थ का जो में टापिक है जहां से हम तह रहें कि 95% question आते है I have completed मैंने आपको कोई जल्दी नहीं किया मैंने आपको कर दिया है यहां कुछ question हम और आपको बताये लिए ध्यानक्येगा high level of estrogen यहां लखना this is very important question high level of estrogen और LH triggers the ovulation high level of estrogen and LH triggers the ovulation estrogen और LH का high level ovulation को trigger करता है बढाता है whereas high level of progesterone inhibits the ovulation अभी अभी पीछे मैंने लेक्टेशन लेंदोरिया प्रोलेक्टिन बताया है high level of milk production hormone also inhibits the ovulation तो एक टाइम पर यह बातें आपको बेटा नहीं आद रहती तो ध्यान रखेंगे और आप इसको कहीं लिग भी सकते है high level of estrogen high level of estrogen triggers the ovulation estrogen and LH दोनो high level of estrogen and LH triggers the ovulation जिनी stimulate the ovulation and high level of progesterone and milk production hormone inhibit the ovulation यह ovulation कर दिए अफसर आपके दिपान को बात रख दिली और एक लास्ट बार आज जो और बताएंगे आपको यह जो मैंने आपको बताया था estrogen और progesterone का इस्ट्रोजन का इस्ट्रोजन का कम्बिनेशन इस्ट्रोजन और progesterone का कम्बिनेशन अगर फटलाइजेशन के 72 आवर्स के अंदर ले लिया जाए estrogen और progesterone का कम्बिनेशन अगर फटलाइजेशन के 72 आवर्स के अंदर लिया जाए तो यह emergency contraceptive का ताम करता है यह implantation को चेक करता है ज्यान रखें तो रिप्रोड़क्टिव हेल्थ वाला टापिक आई थिंक हमने आपको पूरा किया है आप इसको पड़ें और इससे ज्यादा आपको कुछ पढ़ना ही नहीं आपके एग्याम के तौर पर एक बात और आप से कहेंगे अभी इसमें हमने हमने सर से बड़ा अडिशनल टाइम आना है मांगा है इसी हफते में हम मैंने रिक्वर्स किया है एक लेक्टर मुझे और चाहिए तुर बताना है यह स्टेशन पीरियेट बताना है पार्चूरिशन और पार्चूरिशन हम बताएंगे जरूर और इसी में इम्रिया इफ्लफ्ल dor है कि सवीवल एक कर भाद में पाना नियुक्त आखर फनार पाटा को रिक्वर्स प्रता लूर्ट फल्ट पिस्टों बताना है आपको प्रताbas हमें अब ऑप ऊट्वर्सिन शर माना है हुए इसी में आपको ऐस रियाड जर होताना पार्लकू काझा था जो ही एक्स्ट्रा एंब्रियानिक मेंब्रेन को बनाता है अप्रियों के बाहर जो इस व्हार ने करेंगे और ने काफिटे बिन रूटीन में प्रुटीन में जो नेस्ट हमारा क्लास होगा उसमें ओर जिन इवनुशन आपको बताएंगे बहुत इंपार्टन है तीन चार तीन चार दो तीन चार ऐसे कुष्टन आता है और ज्यादा तरह आप इंसी आटी पढ़ें इंसी आटी बेस जो भी चीजे हम आपको जो भी लेक तरह में आपको लगभग पूरा करने को सुष्ट रही है थीक है थाइंक्यू बड़ा था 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 झाल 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